हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार और हमारे इस वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो है employability skills के स्किल्स की, और दोस्तों ये आपकी पांचवी क्लास होने वाली है। अगर आपने चार क्लासें पीछे की नहीं देखी है तो जाके वीडियो की प्लेलिस्ट चेक कर लीजिए employability skills वाली। ठीक दोस्तों, वहाँ पे आपको सारी वीडियोस मिल जाएगी। अगर आपने पूरे साल पढ़ाई नहीं करी है employability skills की और आप पास होना चाहते हैं तो दोस्तों ये जो वीडियो बना रहा हूँ आप इसको देख लीजिए। दोस्तों मैं गारंटी लेता हूँ कि आप जरूर जो है पास होंगे, और पास नहीं बल्कि अच्छे मार्क्स आपके आएंगे। ठीक दोस्तों, तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो आपको पसंद आए तो एक लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया आपने सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। और दोस्तों इस चैनल पे आपको I T I से related job, theory, practical, question answer सारी चीज़ प्रोवाइड की जाती है। तो आपने नहीं देखा तो वीडियो के प्लेलिस्ट जरूर चेक कर लें। ठीक है, वहाँ पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। नहीं मिलती तो कमेंट बॉक्स में उस टॉपिक का नाम लिखें, उस टॉपिक पर आपके लिए वीडियो बनाई जाएगी। ठीक है दोस्तों, चलिए स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहले दोस्तों आपको बता दूं कि आप इन सारे क्वेश्चनों का आप या फिर नोट्स बना सकते हैं, नहीं तो दोस्तों आप इस वीडियो को सेव करके रख रख लीजिए ताकि आप एग्जाम के टाइम इसको पढ़ लें और आपके जो मार्क्स अच्छे आए। ठीक है, तो सबसे पहले क्वेश्चन देखिए दोस्तों, पहला क्वेश्चन क्या है आपके सामने। पहला क्वेश्चन दोस्तों, निम्न में से क्या एक हार्डवेयर नहीं है। सबसे पहले दोस्तों आपको पता होना चाहिए हार्डवेयर क्या होता है, सॉफ्टवेयर क्या होता है। तो हार्डवेयर क्या होता है दोस्तों, हार्डवेयर चीज वो चीज़ होती है जिनको हम हाथों से पकड़ सकते हैं, उसको हार्डवेयर कहते हैं। और सॉफ्टवेयर वो चीज़ होती है जिनको हम हाथों से नहीं पकड़ सकते हैं, जो कंप्यूटर या मॉनिटर के अंदर होती है, उनको सॉफ्टवेयर बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, तो हार्डवेयर आपको समझ में आ गया हो। तो हार्डवेयर किस क्या क्या होती है देखिए यहाँ पे, प्रिंटर आप एक प्रिंटर आपका एक हार्डवेयर है, माउस एक हार्डवेयर है, कीबोर्ड एक हार्डवेयर है, लेकिन विंडोज़ हमारा हार्डवेयर नहीं है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा कौन सा, विंडोज़। ठीक है, हार्डवेयर को नहीं है कौन सा, आपका विंडोज़ हो जाएगा। आगे देखिए सेकंड क्वेश्चन, सेकंड आपका कंप्यूटर का प्रसंस्करण किस अनुरूप में होता है। तो कंप्यूटर का प्रसंस्करण किस अनुरूप में होता है, तो आपका आंसर हो जाएगा ये वाला, इनपुट सी पी यू आउटपुट। ठीक है दोस्तों, अनु अनुक्रम किस में होता है, इनपुट सी पी यू आउटपुट, ये आप ध्यान रख लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, अगले अगला क्वेश्चन देखिए तीसरा नंबर, निम्न में से क्या एक प्रभावी वार्ता का सिद्धांत है। तो निम्न में से क्या एक प्रभावी वार्ता का सिद्धांत है, संक्षिप्त में जवाब देना। दोस्तों किसी को भी हम संक्षिप्त में यानी छोटे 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 शब्दों में इसको जवाब देते हैं तो उनको बहुत पसंद आता है, उनको समझ में भी आ जाता है। ठीक है दोस्तों, घुमा फिरा के आपको जवाब नहीं देना चाहिए। चौथा क्वेश्चन देखिए, चौथा आपका, निम्न में से क्या एक ट्रिपल ए श्रवण में शामिल नहीं है। ट्रिपल ए श्रवण में शामिल नहीं है, कौन सा नहीं है, तो आपका जाएगा विचार, विचार आपका श्रवण में शामिल नहीं है। ठीक है दोस्तों, आगे दोस्तों देखिए पांचवा क्वेश्चन, पांचवा आपका, दंड भय एवं धमकी से किस तरह की प्रेरणा उत्पन्न होती है। दंड भय धमकी से किस प्रकार की प्रेरणा उत्पन्न होती है, तो ये आपका होगा ऋणात्मक प्रेरणा जो है उत्पन्न होती है। आगे आपका है सिक्स क्वेश्चन, सिक्स है आपका, साक्षरता के समय निम्न में से क्या नहीं करना चाहिए। तो साक्षरता यानी इंटरव्यू के समय क्या नहीं करना चाहिए आपको, तो ये आपको हो जाएगा बेढंगे कपड़े नहीं पहनने चाहिए। ठीक है दोस्तों, बेढंगे कपड़े आपको नहीं पहनना चाहिए। सेवन्थ है आपका, एक सफल व्यक्ति सदा डैश की खोज में रहता है। जो दोस्तों एक कामयाब व्यक्ति है किस खोज में रहता है? तो ये आपका आंसर हो जाएगा विचार एवं संभावनाएं की खोज में रहता है। एक एंटीवायरस डैश होता है, एक एंटीवायरस डैश होता है, क्या होता है दोस्तों? एक एंटीवायरस एंटीवायरस एक होता है ए और बी दोनों सॉफ्टवेयर और ऑनलाइन ऐप होता है एक एंटीवायरस। जानते होंगे दोस्तों, अगर आपके पास कंप्यूटर है तो एंटीवायरस उसमें आपने डाल रखा होगा, तो एक सॉफ्टवेयर होता है और ऑनलाइन इसको परचेज करते हैं। ठीक है, ये ए और बी दोनों हो जाएगा। ठीक है, नाइन्थ क्वेश्चन देखते हैं आपका। नाइन्थ क्वेश्चन दोस्तों देखिए इसको, वेब पेज जिसमें बदलाव किए जा सके क्या कहलाते हैं? जो जिसमें हम बदलाव कर सकते हैं, जो जैसे कि आपका दोस्तों एक्सेल होगा उसमें बदलाव कर सकते हैं, या कोई भी चीज़ है उसको हम बदलाव कर सकते हैं, उसको क्या कहते हैं हम? उसको कहते हैं दोस्तों हम डाइन डायनामाइक। ठीक है, डायनामाइक उसको बोलते हैं। आगे दोस्तों डी एस एल का पूर्ण रूप पूर्ण अर्थ क्या होता है? डी एस एल का पूर्ण अर्थ क्या होता है? तो डी एस एल का पूर्ण अर्थ होता है डिजिटल सब्सक्राइब लाइन। ठीक है, डी एस एल का पूर्ण नाम क्या होता है? डिजिटल सब्सक्राइब सब्सक्राइबर लाइन। ठीक है, आगे देखिए आपका ग्यारहवां क्वेश्चन, वार्ता के समय विषय से भटकने से डैश होता है। यानी दोस्तों आप बातचीत किसी और टॉपिक पर कर रहे हैं और ध्यान आपका कहीं और चला जाए तो क्या हो जाएंगे आप, वार्ता दिशाहीन हो जाती है और मूल प्रश्न का अर्थ मूल प्रश्न का अर्थ होता है। ठीक है दोस्तों, जो हम बात सुन रहे हैं उसका अर्थ भी होता है। तो आपका जो आंसर हो जाएगा क और ख दोनों आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, बारहवां क्वेश्चन देखिए, बारहवां आपका निम्न में से किस पर संचार प्रक्रिया निर्भर करती है? तो किस पर संचार प्रक्रिया निर्भर करती है? समय, मौसम, संदेश, विषय। तो आपका आंसर कौन सा हो जाएगा दोस्तों? आंसर हो जाएगा आपका संदेश पर जो है संचार प्रक्रिया निर्भर करती है। ठीक दोस्तों, आगे देखिए, निम्न में से क्या वार्ता की बाधा नहीं है? तो क्या आपकी वार्ता की बाधा नहीं है? शांत वातावरण जो है वार्ता की बाधा नहीं है। आगे दोस्तों देखिए यहाँ पे किस संचार व्यवस्था में सबसे अधिक स्थिरता होती है? तो कौन सा दोस्तों जिसमें हम संचार करते हैं जिसमें स्थिरता बहुत ज़्यादा अधिक होती है? दोस्तों ये क्वेश्चन हमने कल भी किया था, तो होती है लिखित। लिखित जो में जो चीज़ बात कह दी कह दी जाती है वो दोस्तों आपका एक प्रूफ भी हो जाता है। ठीक है, तो लिखित संचार जो है बहुत ज़्यादा ठोस माना जाता है, स्थिरता मानी जाती है उसमें। ठीक है, आगे दोस्तों पंद्रहवां फिफ्टीन क्वेश्चन देखिए, अच्छी श्रवणता श्रवणता व्यक्ति की डैश शैली को सुधारती है। जो दोस्तों अच्छा सुनते हैं व्यक्ति की डैश शैली को सुधारती है, किस शैली को सुधारती है? तो वाक शैली को उसकी सुधारती है। आगे दोस्तों देखिए, सॉफ्टवेयर कितने प्रकार के होते हैं? तो सॉफ्टवेयर कितने प्रकार के होते हैं आपके? सॉफ्टवेयर दोस्तों होते हैं दो प्रकार के। ठीक है, सॉफ्टवेयर कितने प्रकार के होते हैं? सॉफ्टवेयर आपके दो प्रकार के होते हैं। सत्रहवां क्वेश्चन देखिए, सत्रहवां क्या आपका, हार्डवेयर एक प्रयोगकर्ता के बीच के इंटरफेस को क्या कहते हैं? हार्डवेयर एक प्रयोगकर्ता के बीच इंटरफेस को क्या कहते हैं? तो इसका आंसर आपको हो जाएगा ऑपरेटिंग सिस्टम बोलते हैं उसको। क्या बोलते हैं? ऑपरेटिंग सिस्टम बोलते हैं। आगे दोस्तों, वर्ड में फाइल को सेव का सेव करने का शॉर्टकट क्या होता है? कंप्यूटर वालों का है, तो क्या होता है? Control S. Control S से क्या करते हैं हम? फाइल को सेव करते हैं।
एक्सेल में फलन का प्रयोग किस लिए किया जाता है? किस लिए होता है? एक्सेल में जो फलन का प्रयोग किस लिए करते हैं दोस्तों? ये आपका घात लगाने के लिए करते हैं, ठीक है। फलन का प्रयोग किस लिए करते हैं? घात लगाने के लिए। आगे आपका बीसवां क्वेश्चन, निम्न में से क्या ए, निम्न में से क्या एक ई ई गवर्नेंस साइट की विलक्षण है? तो इनमें से दोस्तों आपका ऑप्शन है ई गवर्नेंस साइट के विलक्षण कौन कौन से हैं, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ये वाला डी, सभी, G to C, G to G, G to E, सभी आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे दोस्तों सात twenty one twenty one question है, संचार में भेजा गया संदेश होना चाहिए। तो संचार में भेजा गया संदेश क्या होना चाहिए? आपका सरल होना चाहिए ताकि दूसरों को समझ में आ सके, ठीक है दोस्तों। दो या अधिक व्यक्तियों के बीच मौखिक प्रति प्रत्युर को क्या कहते हैं? दो या अधिक व्यक्तियों के बीच मौखिक प्रत्युर को क्या कहते हैं? तो इसका आंसर आपको हो जाएगा साक्षात्कार, यानी इंटरव्यूज को कहते हैं, ठीक है। आगे दोस्तों तेईसवां क्वेश्चन देखिए, तेईसवां आपका है, छुट्टियों के लिए छुट्टियों में वृद्ध एवं बीमा योजना इत्यादि किस तरह की प्रेरणा को बढ़ाता है? तो किस तरह की प्रेरणा को बढ़ाता है? आपका बाह्य प्रेरणा को बढ़ाता है। निम्न में से क्या एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? तो क्या एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है दोस्तों आपका? तो ये हो जाएगा गूगल एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। गूगल क्या है आपका? एक सर्च बार है। आगे आपका पच्चीसवां क्वेश्चन, कंप्यूटर के वह भाग जिन्हें स्पर्श किया जा सकता है उसे कहते हैं, क्या कहते हैं दोस्तों? आपको मैंने दो तीन बार बता दिया, तो इसका आंसर जो है आपको कमेंट बॉक्स में डालना है, क्या होता है, ठीक है दोस्तों। तो कैसी लगी ये वीडियो? और दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई तो एक लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया आपने सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। दोस्तों ये जो है ये पच्चीस क्वेश्चन के आंसर हैं, तो आप चाहें तो इसके नोट्स बना के आप इन सारे जो आंसरों को आप लिख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, thanks for watching.